वेल्केम गाइस ट्राइज अफ सिमिलिजेशन के एक और वीडियो में जहापे में आपको बताऊंगा कि आप ज्यादा से ज्यादा रिवोर्ड्स कैसे पा सकते हैं तो इसके लिए तो एक यह उपा है कि आप केम स्टार्ट करने के पहले सब्सक्राइब में पहले हपते में क् बहुत ज्यादा रिवेंट रहता है तो उन में से ज्यादा तर आप कॉम्पलेट नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके लिए आपको टाउन अपका सियर्ज मतलब सिटी होल लेवल 14 16 तक ले जाना परेगा तो वह करने के लिए एक हपते में आप अपने सिटी होल 16 तक लेने के तो भी आपको मतलब करने को मिलेगा लेकिन उसके लिए सिर्फ आपको थोरा सबर करना पड़ेगा क्योंकि आपको तो मालूम है सबर का फल थोरा मिता होता है लेकिन जो भी हो आपको रिवोर्स बहुत ही मिलेगा सबर करेंगे तो रिवोर्स अच्छा-च्छा मिलेगा तो पहला तो किया है, आपको यहां पर, रिवोर्ट का मतलब जो ओप्शन है, यहां पर मिलता है, राइट साइड में टॉप में यह आइरन एज, जो जैम्स के नीचे है, इसमें क्लिक किजिए, यहां पर आपको दिखाएगा कि आपका कौन-कौन सा इवेंट चल रहा है, तो यहां पर मुझे क्या करना है, मुझे बारबिरेंस को डिफीट करने, तो नृट इवेंट का रिवोर्ट में यह रिवाला मेररा ही, यहां पर मुझे 25 पर्संट फार्शन को बड़ंट हो गया, हो तो यह, हूप यह वाला मेरा हो जाएगा, मैं तो कल लोंगा, लेकिन आप इससे भी ज्यादा rewards कैसे पा सकते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबर करना पड़ेगा, कैसा सबर, आप अपना City Hall, लेवल 7 से उपर मत लीजे, तो लेवल 7 से उपर क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि आपका जो अपनी आइटेम में जाके देखेंगे, और अदर में जाके देखेंगे, तो यहाप आपको, जैसे यह टेरिटरियल टेरिबोल्स और रेंडम टेलिपोर्ट है, इसका साथ एक बिगन अब मेरे पास नहीं है, क्योंने है, क्योंकि मेरा जो City Hall है, यह Level 11 में पहुच क्यों, तो बिगनर टेलिपोर्ट आपके पास दो रहता है, दो बिगनर टेलिपोर्ट आपको फ्री में मिलता है, उनको आप City Hall 8 से पहले, आप अगर यूस करते हैं, तो अगर यूस नहीं करते पहला चीज है कि टेरिटोरियल टेलिपोर्ट से क्या कर सकते हैं, टेरिटोरियल टेलिपोर्ट से आप अपने टेरिटोरी में किसी भी जगा में, एक जगा से दूसरे जगा में जा सकते हैं, सिर्फ अपने टेरिटोरी में, आप मैं अभी यह होक्स, एक्स, एक्स, टेरिटोर टेलिपोर्ट की मदद से, फिर आता है टार्गेटेद टेलिपोर्ट, टार्गेटेद टेलिपोर्ट से में इस किंग्डम में मतब यह किंग्डम में और भी डिवीजन है, यह किंग्डम बहुत बढ़ा है, लेकिन यहापे यह जो पहार है, यह पहार के अंदर, मतब इस साइ में है यहाँ पर जो ओपन एरिया है यहाँ पर मैं कहीं भी जा सकता हूँ अगर मैं किसी एलाइंस में नहीं रहता हूँ लेकिन मैं अगर किसी एलाइंस में रहता हूँ अगर इसी एलाइंस उस एलाइंस के अगर मैं सेंट्रेल होल जो सेंट्रेल होल रहता है वो अगर इस ए मुझे इन दोनों से छोर के किसी और जगा में जाना है जैसे कि यह वाला है यह वाला हमारा kingdom नहीं है यह दूसरा kingdom है यहाँ पर जाना है तो यहाँ भी हम जा सकते हैं कैसे beginner teleport के मदद से तो आप क्या कीजिए पहले तो इस kingdom में जितना एक हपता पहला हपता में रहेंगे एक ह जाता reward ले सकते हैं जितना आपका mission complete कर सकते हैं यहाँ पर देखिए क्या mission बोलता है वह mission complete कीजिए और reward ले जाए लेने के बाद आप क्या कीजिए यह पूरा जूम आउट कीजिए जूम आउट करने के बाद यह देखिए नीचे राइट सैट में एक बोटम में एक वर्ल्ड का आइकन दिखेगा तो यहाँ पर क्लिक कीजिए क्लिक करने पर एक लिस्ट आएगा ओके लिस्ट यह देखिए मैं अभी कहां पर हूँ यह kingdom of हालाकंदी म में kingdom of हालाकंदी में हूँ तो मैं अगर चाहू तो एक कॉंटिनेंट पर इगरिया में कहीं पर भी जा सकता हूँ लेकिन कब जा सकता हूँ अगर मेरा पास beginner टेलिपोर्ट हो तो अभी तो मैं city hall 11 पर हूँ इसलिए मेरा पास beginner टेलिपोर्ट नहीं है तो आप क्या कीजिए आप City Hall 7 में रहिए, 1 हम पर हमे पासिए जितना इवेंट क्रिटा सकते है, जितना इवेंट क्रेट से रिवोर्ट ले सकते हैं ले लिजेए आप वहा पर बहुत चारा रिवोर्ट वह देखने के लिए इस से पहला वीडियो मेरा देखिये तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि जैल लेंजनरी करमांडर फ्री में कैसे मिला है तो वह चोरिए अभी इस वीडियो में आते हैं तो वह वाला मैं एक अप्टा कंप्लेट करने के बाद ताउनल मतब सीटी हो सेवन पे रहें एक हपता कंप्लेट करने के बाद क्या करूँगा मैं मतलब क्या करेंगे आप आप यह जो नीचे कॉंटिन ऑफ इग्रिया निया वाला खुला है न यहापे किसी भी एक में जाईए यह कॉंट किंग्डम ऑफ अगरतला किंग्डम ऑफ जोवाई किंग्डम पर ने ठीचे कॉंटिन जो है यह सर रें आपको मिलेगा एकशप्ट परबाल इवेंट आपको सिर्फ पहला हब्ता में ही मिलता है उसके बाद वह फिर नहीं मिलता है लेकिन दूसरा जतना भी इवेंट है वो आपको मिल जाएगा तो आप जायेगा किसी भी नेया किंडूम में जाएए जाकर टेलीपोर्ड होगे टेलीपोर्ट होके वहाँ पे उसका रिभॉर्ट जितना ले सकते है वह वह लेजिए, लेके, फिर क्या कज़िएगा, आपके पास और एक वहगिनर टेलिपोर्ट बच़एगा, उससे और दुसरा एक नया किंग्डम में जाएए, जाके वहाँपे बेट के वहाँ से रिवोड लेजिए, आपको मल्लिपल रिपोर्ट मिल जाएगा, उसके बाद को फिर से beginner teleport नहीं मिलेगा और दूसरे kingdom में जाने का मुखान नहीं मिलेगा इसलिए तीन बार teleport मतलब एक बार तो आप automatically जहां पर spawn होंगे उस kingdom में उसके बाद दूसरे kingdom में आप अपना first beginner तो आपका पावर बहुत ज्यादा बर जाएगा तीन हपते में आपका पावर एक लिस्ट वान मिलियन हो जाएगा अगर अपने अच्छे से खेलेंगे तो मतलब आराम से हो जाएका यह मेरा तो 302 यहां पे पहुंचा और यह ज़्यादा निकला मारा जो दूसरे बेस है यह देख है राइजमसी adapt का मेरा जो मेन बेस है यहां मेरा 800 ठाउजण से बार 陽 जया में यह पर फासे तो 800 00 से मेरा पार हो गया तो फेंके तीन हमते में आप उसमें 1 million से पार हो जाएंगा आराम से आप और आपके पास कुछ एक या दो या तीन चार लेजंडरी कमांडर भी रहेंगे और उनका बहुत सरा स्कल्प्चार और स्टारलाइट भी स्टारलाइट किया है जिससे आप लेजंडरी कमांडर के स्किल कापड़ कर पाएंगे वह पत्र को कैसे मिला वह नहीं देखा तो वह भी आप मेरे लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं और अगर उससे भी पहले वाला वीडियो जहां पर मैंने बताया कि आप फ्री में जैंप्स कैसे पाएंगे जी हां फ्री में आप कैसे जैंप्स पाएंगे वह भी हजारों के अब को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं इस चैनल पर राइज अफ सिवलिजाशन के वीडियो बनाता रहता हूं ओके थेंक यू